असलाम अलेकुम आवरिवन आज मैंने ये कुछ कपड़े सिलकर रेडी किये है ये सारे अलग-अलग बेजाइन के कपड़े है तो वीडियो में मेरे साथ एंटक बने रही है एक एक करके मैं आपको सारे ड्रेस दिखाती हूँ तो ये पहला पीस है ये मेरे पास सूट का मैंने टॉप के कपड़े की लिए है तो यहाँ पर टोटल सोला कली है और इसको मैंने इस तरीके से एक कली प्रेन और एक प्रिंटेट करके इसको रेडी किया है यहाँ पर बॉड़ी का पार्ट मैंने बॉटम के कपड़े का लिया है और स्लीज मैंने प्रिंटेट कपड़ के लिए है और इसके साथ मैंने अलग से चोली बनाई है जो के प्रिंटेट कपड़े की लिए है और यहां पर इसको हाइनेक कॉलर देकर इस तरीके से गला रेडी किया है और यहां पर लेस लगा दी है यहाँ नीचे की तरफ लेज की दो लाइन लगा कर यहाँ पर पोटली बटन के साथ इसको मैंने रेडी किया है अब इसको यहाँ पर इस तरह के से रखकर मैं दिखाती हूँ कि यह पहनने पर इसका लुक किस तरह से आएगा तो यह देखे इसको मैंने साइड में जिब लगाया है ताके पहनने में आसानी हो और यह देखे यह है इसका फाइनल लुक तो यह इस तरीके से सूट के कपड़े से मैंने अनारकली ड्रेस रेडी कर लिया है और ये देखें यहाँ से आप करीब से भी इसको देख सकते है ये customer का suit है पहनने पर इसका look किस तरीके से आएगा अगर इसकी photo मेरे पास आती है तो मैं अपने Instagram पर उसको upload करूँगी तो आप Instagram पर भी मुझे follow कर ले अब यहाँ पर इसके बाद मैं आपको दूसरा suit दिखाती हूँ तो ये देखें ये simple कुटी है इसके सिर्फ गले में मैंने इस तरीके से V-save design देकर यहाँ पर उरे पट्टी से मैंने गले को round में पलटा लिया है इसकी sleeves में इस तरीके से design बनाई है ये देखें यहाँ पर भी गले में जिस तरीके से V बनाया है sleeves में भी उसी तरीके से मैंने यहाँ पर ये देखें V-save देकर इसको बुक्रम से पलटा लिया है और यहाँ पर एकी चोड़ी पट्टी लेकर यहाँ पर इस तरीके से बेल्ट बनाया है यहाँ पर टोटल मैंने तीन इच कपड़ा लिया था दोनों साइट से आधा आधा इच सिलाई में गया है और यह इसको उपर की साइट फोल्ड किया है तो यह टोटल एक इच का बेल्ट इस तरीके से रड़ी हुआ है यह देखे तो यहाँ पर स्लीव्स डिजाइन देकर इस तरीके से सिंपल कुर्टी को मैंने रड़ी किया है अब मैं यहाँ पर एक और पीस आपको दिखाती हूँ इसमें दो अलग-अलग डिजाइन की दो कुर्टिया है एक और कुर्टी है मेरे पास पहले मैं इसको दिखाती हूँ यह यहाँ पर स्लीव्स डिजाइन कुर्टी मैंने रड़ी की है यह देखे यहाँ पर स्लीव्स डिजाइन दिया है और यह फ्रंट से उपन है और साइड से इस तरीके से राउन दिया है मैंने और यहाँ पर इसकी sleeves को देखे यहाँ पर एक ही चोड़ी पटी लगा कर यहाँ पर चुन्नटे देकर मैंने sleeves ready की है और यह button है जो मैंने sleeves में भी यहाँ पर लगाया है जो मैंने front side button लगाये है वही button मैंने यहाँ पर sleeves पर भी लगाया है और ये इस तरीके से ready की है अब मैं आपको इसका पूरा लूप दिखाती हूँ ये देखे ये ready made बटन है जो मैंने इस कुर्टी पे लगाए है आप चाहे तो fabric बटन भी यहाँ पर लगा सकते हैं ये देखे अब मैं आपको एक और कुर्टी दिखाती हूँ इसको चुलनटे देकर लेकिन यहाँ पर body की length मैंने कम रखी है नॉर्मली body की length 14 इच होती है तो इसको मैंने यहाँ से 12 इच ही रखा है और फिर मैंने इसको घेरा इसके साथ जोइट कर दिया है और इसके गले को मैंने उपर की तरफ यहाँ पर पलटा कर यह पट्टी को थोड़ा लंबा रखा था और फिर यहाँ पर plates देकर इस तरीके से design दे दी और यह इसकी sleeves है sleeves को मैंने यहाँ पर उसी तरीके से ready किया है यह देखें यहाँ पर एक पट्टी लगा कर फिर आगे की side चुलनटे दे दी है जो के मैंने red वाली कुर्टी में बनाई थी उसी तरीके की sleeves यहाँ पर भी बनाई है लेकिन इसमें button attach नहीं किया है तो यह देखें यह इसका final look इस तरीके से यह कुर्टी को मैंने ready किया है और इसके साथ मैंने pant भी ready किया है जिसमें थोड़ी सी हलकी फुलकी मैंने design की है तो मैं आपको इसका pant भी दिखाती हूँ तो अब यह देखें यह है इसका pant और इसमें मैंने anchor third से यहाँ पर इस तरीके की lining दी है तो यह देखें यहाँ पर मैंने पहले कुर्टी के कपड़े की piping दी है और फिर यहाँ पर anchor third से इस तरीके से सिलाई लगा ली है तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने simple design देकर pant को ready किया है अब यहाँ पर पहले मैंने आपको एक और red कुर्टी दिखाई थी उसी कपड़े की यह long कुर्टी है तो यह देखें यहाँ पर इसको वी कॉलर के साथ मैंने ready किया है और इसकी किनारी पर लेज भी लगाई है और नीचे से इसके दामन को मैंने इस तरीके से round में cut किया है यह देखें और यह इसकी sleeves है sleeves में मैंने यहाँ पर elastic लगाई है और इस तरीके से ये long कूरती मैंने ready की है तो ये देखे अब मैं आपको करीब से दिखाती हूँ इस तरीके से ये simple कूरती को मैंने ready किया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को like करे और चैनल को subscribe करके bell notification को all पे click कर दे अब ये उसी कुर्टी की पैंट है तो ये देखे यहाँ पर इसको मैंने जॉइंट लेस लगा कर फिर इसकी किनारी पर वही लेस लगाई है जो के मैंने कुर्टी के गले में लगाई है तो ये देखे इस तरीके से इसकी पैंट पर डिजाइन की है और यह आप इसको करीब से देख सकते है इस तरीके से यह पुरा सूट रेडी हुआ है अब यहाँ पर यह देखे मैंने कोट सेट रेडी किया है और यह इसका पैंट है जोके सिंपल ही है और यह देखे यह टॉप है इसको मैंने short color के साथ ready किया है तो ये देखे ये front open है A-line shape में इसको मैंने cut किया है और इसकी length गुटनों से थोड़ी उपर है और इसमें button मैंने fancy लगाए है ये देखे ये cuff में भी इसी तरीके के button देकर इसको sleeves को मैंने ready किया है और मैं आपको करीब से दिखाती हूँ ये देखे इसके flower में matching button यहाँ पर मैंने लिये थे और उसी को यहाँ पर मैंने attach किया है और इस दरीके से ये coat set को मैंने ready किया है ये देखे sleeves को भी आप करीब से देख सकते है तो ये है इसका final look और ये थी मेरी आज की वीडियो तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए लाफिस